बिस्मिल्ला रख्मान रहीम अस्सलाम अलेकम एंड वेल्कम बैक माइनस्टी क्लास हाव यू वाल आप यू वेल और आज के लेसन के लिए आप तयार होंगे तो जल्दी जल्दी से वो इंस्ट्रक्शन्स जो आपको टीचर ने देनी हैं और अभी मैं आपको दे रही हूं उ आप बच्चों को इसके साथ जो है वो लेसन को स्मूदली रन कर सकें और तमाम एक्टिविटीज का रिसोर्स आपके पास मजूद हो याद रखिए अगर कोई ऐसा सर्टन रिसोर्स है जो आपके पास exactly मौजूद नहीं है तो आप उसका कोई alternate भी कर सकते हैं but it has to be relevant to the SLO via teaching so let's start the lesser dear children आज हमें कौन सी skills चाहिए आज हमें skills चाहिए listening, speaking and writing यानि आज पहले आप कुछ सुनेंगे, देखेंगे, उसको बताएंगे और उसके बाद फिर हम कुछ writing की practice करेंगे so let's see what do we have for you today, आपको पता है कि हम colors पर discussion करें हैं और दो ती दिन से हम different colors के उपर ही explore करें और experimentation करें तो आज जो हम color करने लगे हैं वो कौन सा है, so let's start with today's lesson, dear teachers the SLO says recognize name and differentiate between colors so my dear students, I hope that you remember कि हम अब secondary colors करें और secondary colors क्या होते हैं, वो colors जो दो colors को primary colors को mix करके बनाए जाते हैं, उनको secondary colors कहा जाता है तो secondary colors के लिए आज हम कौन से दो colors का इस्तमाल करने लगे हैं, पहले हम थोड़ा सा repeat कर ले, revise कर ले कि primary colors थे कौन से कि अगर आप कहीं से भूल गए हैं, तो हम उनको recall कर ले, तो हमारे primary colors थे red, blue and yellow तो इससे पहले जो हमने एक secondary color बनाया था, यानि एक निया color बनाया था, कोई से दो colors mix करके, वो किसी को याद है, वो repeat करके बता सकते हैं, कि कौन सा colors थे, जी हाँ, वो color था, green, yes, very good, I hope that you remember it, please सारे मेरे साथ बोले, हमने कौन सा color बनाया था secondary, हमने green color बनाया था, और green color करने के लिए बच्चों हमने कौन से colors mix किये थे, we mixed blue and yellow, तो आज जो हम secondary color करने लगे हैं, वो देखने में कैसा है, जरा screen पर अपनी तवज्यो कीजिए, और गौर से देखिए, और अगर आपको इस रंग का नाम आता है, जो अब आपके सामने आने लगा है, तो आप जोर से shout करक And what is the name of this color? Yes, the name of this color is purple and purple is also a secondary color, इसका मतलब है हम आज फिर दो primary colors को mix करेंगे, ता कि हम ये वाला color बना सकें, तो अगर आपको जानना है कि हमने कौन से दो colors mix करने हैं, तो जल्दी से इस activity के लिए तयार हो जाएं और अपने book के page को अपने सामने ready कर लें, टीचर ने आपको definitely page number बताया होगा और दिखाया भी होगा, तो जनाब उसको खोल लें और अपना resource यानि अपने color pencils ready कर लें क्योंके सबसे पहले हमने जो task complete करना है, वो अपनी book पे है, and we are going to make a new color and the name of the color is purple and what colors are we going to use? we are going to use red and we are going to mix it with some blue and this puddle will turn into purple, so let me see if I have purple color, yes I do, so once you are going to use both of the colors together, ये puddle आपने सारा purple कर देना है, कैसे करना है, green, no, not green, आपने लेना है red and blue और उनको mix करना है, so what you are going to do is, you are going to use your own color pencils, first either use blue, let me show it to you, either you can use blue first or you can use red first, whatever it is, आप दोनों colors को जब उपर नीचे के साथ करेंगे, जैसे हमने green बनाया था, तो इस तरह जो color बनेगा, वो बनेगा purple color, तो इसके लिए purple color के लिए आगे भी आपके लिए activities है मेरे पास, लेकिन अभी आपने इस puddle क color करना है, और निया अपना purple color बनाना है, जितना जोर से करेंगे उतना dark बनेगा, जितना light हलका सा हाथ रखे करेंगे उतना, वो light shade बनेगा, मगर वो होगा purple ही, so teachers, बच्चों से activity execute करवाईए, pause the video and once the puddle is complete, we will be back for the next activity, तो जिन आप पडल में कलर हो गया, तो मैंने क्या किया, उतने time में जितने में आप पडल कलर करे थे, मैंने अपने इस flower में कलर कर लिया, and I used the same color pencils, एक red and एक blue, so the color which is popping out is purple, so this is the purple color, and I hope that आप की book के ओपर भी जो color निया आया है, वो purple color है, और आपको बहुत पसंद होगा, मुझे तो purple color बहुत प्यारा लगता है, so let's see, अब आप के लिए आगे purple color में मैं क्या activity लेखिया है, क्योंकि अब आप एक नए color की पहचान करे हैं, और इस पहचान के लिए आपको उसको देख के उसका नाम बताना आना चाहिए न, so what do you see on the screen, it's a picture of a watch, but what is the color of the watch, it is purple, exactly the same color जिस पे आज हम बात करे हैं, तो जल्दी से जाएए, अब इस purple color की पहचान मुझे उमीद है क्या आपको काफी हद तक होगी होगी, तो आपकी जो class में science corner मौझूद है, उस में से आपको जितनी भी चीज़े मिलती है purple color की, वो उठा के लिए और मैं अपने science corner में जाती है और देखती हूं मुझे क्या मिलता है purple color का, and then we will share this experience, so teachers, बच्चों को groups में, science corner में भेज के, इस activity को execute करवाए, let them bring those purple things on their own table, let it be any shade of purple, and then we will be back. तो yes my dear students, जिती दिर आप purple color की चीज़े अपने corner से ढूंड रहे थे, मैंने भी purple चीज़े अपने corner से अकठी कर ली, तो या देखिए purple color किन दो primary colors को mix करके बनता है, red and blue, ठीक है, and then it becomes out to be purple color, तो भी हम देखने, इस को हम explore करते है, ये paint में कैसे बनेगा, I could find some ice cream sticks which were purple in color, I could find some flowers, these are also a shade of purple, I found a play-doh purple color की, और a cube जो के somewhat purple color का है, so these were the things I thought they are purple in color, और ये मैं अपने science corner में से ले आई, आप अपने science corner में से क्या ढूंड के ले क्या आई है, इसी तरह अपने table पे रखें, अपने teacher को दिखाएं, और observe करवाएं, dear teachers, please make sure children have picked purple color objects, और किसी और कलर को purple के साथ mix नहीं का रहे, so once this check is check and balance is done, we will be back and we will continue with the next activity, तो जनाब purple color के group activity, तो हो गई बहुत सारी चीज ने purple color के आपको मिली होंगी, शायद कोई toy, शायद कोई lunchbox, शायद कोई book का color हो, किसी color किसी को color pen से मिली हो, whatever you have found for purple color, very good and I appreciate that, so let's move on and see, कि अब अगली activity कौन सी करनी है, अभी तक हमने कौन सी तो activities की है, एक हमने की individual, जिसके आपने पडल को color किया, और दूसरी हमने की group की, जिसके अंदर आपने purple color के objects धूंडे, तो अब कौन सी activity रहती है, किसको नाम आता है उस activity का, जनाब science corner के activity के बात बारी आती है, art and craft की activity, yes, शाबाज, तो art and craft का मतलब, हम आप कोई colorful सा काम करने लगे हैं, और हम एक color बनाने लगे हैं, निया जिसका नाम है purple, और वो किन primary color से बनता है, red and blue के साथ, तो आगर आप देखना चाहें, के रहे ब्लू कैसे बनता है, तो ज़रा मेरे साथ रह हाँगी, तो activity के लिए तयारी जी और तयारी कर लें और हमने एक्टिविटी जो करनी है, इसके लिए आपको color बनाना है कुछ, तो I'll show you how we will make it, so teachers, please prepare the material on your table to perform the activity and we will be back. तो प्यारे बच्चों, अभी हम एक बड़ी मज़े की activity करने लगे हैं, जिसको आपने बड़े खौर से देखना है और इसको आपने खुद perform करना है, और teacher जो आपको activity भी करके दिखा रही हैं, वो इसलिए करके दिखा रही हैं, ताकि आपको पता चले कि आपने इसको कैसे करना है, तो let's going, we are going to make a new color which is the secondary color, mixing two primary colors, तो मैंने पहले से ही यहाँ पे blue and red निकालिया है, and I have a cup of water, जिसमें मैंने थुदा सा पानी लिया है, तो I am going to mix a little bit of water, कुंकि यह थुदा सा द्राइ होगे हैं, and let's see if we can make the new color which is purple, so if it's too much of blue, it's going to be dark, if it is too much of red, it is going to be a little lighter shade, so let's mix it up well, और देखते हैं कि यह purple में change हो रहा है, देखें आपको स्कीन पे नजर आ रहा है, यह कितना प्यारा शेड बन रहा है purple का, you have to mix it well, see how interesting is it, teachers, आपने बच्चों को यह opportunity देनी है, थोड़ी थोड़ी quantity में paint को, वह mix करके, अपना color खुद स होजरी है, so I think the color mixing in front of you has been done really well, आपको purple color नजर आ रहा है, तो बच्चों कौन से color डाले थे, blue primary था, red primary था, and together they become a secondary color, which is purple, so I am going to use this activity, this purple color for an activity, जो अभी आपने भी करनी है, तो अभी आपने स्क्रीन पे क्या देख था, they were mixing two hands, तो अभी ठीचे जो आपको activity देंगी, वह इस paint को आपके हाथों पे लगाएंगी, और आपने जो है, अपने लिए एक octopus paint करना है, you are going to paint an octopus on a piece of paper, with both of your hands, just like this, so teachers आपको further guide करेंगी, किस activity को कैसे करना है, पहले अपने अपना color mix कर लें, और उसके बाद इस activity को execute करें, and teachers we will be back, तो जनाब जब हमने red and blue को mix किया, तो बन गया purple, और हमने paint किया purple color का octopus, तो यह octopus क्या होता है, it's a sea animal, and it has got eight legs, तो जो अभी आपने craft activity की, जो आपकी book में मौझूद है, उसके लिए teacher ने आपको purple paint दिया होगा, जो भी आपने mix करके खुद से बनाया है, और आपने एक white paper के प उसकी pasting की होगी, तो जितनी देर में आप activity करें थे, मैंने भी यह अपने student से, अपने hands का, उसके print का octopus बनाया, देखे कितना प्यारा लग रहा है, see it's an octopus, and it is done by hands, यह finger prints है, these are fingers, and this is the part of the palm, so आपकी teacher, इसको paint करने के बाद, इसी तरह ही marker से outline बना के decorate कर देंगी, आपका ना लिखते हैंगी, मेरे student का नाम मुईश था, तो इसलिए मैंने वो यहाप इसका नाम भी लिख दिया, ता कि मुईश इसको घर ले जा के अपनी मावा को लिखा सके, so let's continue and see what is coming up next, enjoy this activity I hope, and now it's time for you to see what would be your homework, तो जनाब आप अगर आपने अपना octopus भी बना लिया है, और काम थोड़ा सा मैसी मैसी हो गिया है, so you can go and wash your hands with soap and clean them up, so what color you made today, you made purple color and it is a secondary color which is made with red, mixing red and blue together, तो यही आपने घर जाके, mix करके colors अपनी मामा को भी बताने हैं, कि आज आपने क्या task किया, तो color recall कर ले, SLO recall कर ले, आज हमने purple color बनाया, और जिन दो colors को mix किया, वो तो हमें already पता ही थे, so red and blue together, makes the purple color, और activity करना नहीं भूलनी है, आपने, जो मैं भी आपको दूंगी, your homework is this You have to make sure that you go into your toy corner, or you can move around in the house, sometimes हमें toys में वो color नहीं मिलता, जिसको हम specifically ढूंड रहोते हैं, तो आपको घर में कहीं न कहीं तो कोई चीज मिल देगी न purple color की, जैसे मेरे पास घर में एक चीज थे और उसकी picture मैंने खेंच के लगा, यह मैं आपको दिखाऊ, it's a brush in a dust pan, yes, यह मेर घर में purple color का था, तो मैंने इसकी picture लेकि यहां लगा दी, तो आप भी घर में कोई ने, कोई purple चीज ढूंड सकते हैं, और उसका नाम अपनी मामा से पूछ के, next day आके अपनी चीचर के साथ share कर सकते हैं, अपनी friends को बता सकते हैं, कि मेरे घर में क्या चीज purple color की थी, और अग a big huge size of a crayon, जिसके अपर लिखाव है purple और आप ने purple color से ही इसको color करना है, आप color pencil लेते हो, crayon लेते हो, water paints लेते हो, घर पे करना है, यह आपके अपनी मर्जी है, whatever medium you have, but make sure your worksheet looks pretty, to come to school tomorrow and get displayed on the board, so I hope the lesson was fun and can anyone of you identify and tell me, is there any purple balloon in the given picture, yes, the ones who have identified, शाबाश और जिनको भी समझ नहीं आई, teacher उनको वीडियो दुबारा पॉस करके भी दिखा सकती हैं, but for the ones who have found it, clapping for them, yes, there is only one purple balloon in the whole bunch of balloons, so that means, अब आपको पर्पल कलर की पहचान हो गई है, तो कल जो हम activities करेंगे, वो आपकी इस पहचान को further develop करने के लिए करेंगे, so I hope the lesson was fun, the activities were interesting, और आपने बहुत enjoy करके आज एक निया color बनाना सीखा, please अपना homework और अपनी work sheet करना मत भूलेगा, अपना ख्याल रखें, कल नए lesson के साथ, purple color की और activities के साथ मिस सदफ आपके सामने होगी, thank you and Allah Hafiz.